क्या हाल साल आप से भीक देखें बहुत ही बड़ी इस्वतारी है न्यूज की फाइनली बोर्ड ने निकाल दिया है क्या बोर्ड ने निकाल दिया है अपना कौन सा तरीका वो यूज करेंगे असेस्मेंट के लिए बच्चों की और यह जो मैं आपको आपको आप बताने वालों बहुत ही बहुत ही बड़ा टॉपिक है इसको ध्यान से सुनना, क्या कहा है बोर्ड ने, हम कोई आठ टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, नोने simply कहा है कि बच्चों के 12th के final के जो result है, जो final का जो result है, उसको हम किस basis पर निकालेंगे, पहली चीज, 12th के pre-board, pre-board के number लगेंगे आपके, 12th के pre-board के किते percent, 40%, that is a big thing, that is a big thing, then second one is 11th के number, which I don't particularly like, बहुत ही गलत किया इनोने, 11th के number लगेंगे आपके, कितने, 30%, and finally आपके 10th के, अब 10th के में there is a twist, best of 3, 10th के best of 3 के 30% लगेंगे, इसका क्या मतलब है, देखें मेरे class 12th के अंदर आये थे 90.0% exact, 90.0% मेरे exact आये थे, let's see, let's see, अगर मैं होता, इस समय त इतने आता, और देखो, बहुत बड़ा जटका लगने माला आप सभी को, prepare करते रहो, paper हो के लिए, because यह जो इनोने कराए, CBS, and that is super bad, तो मैं आपको अपना context बताऊ, मेरे 12th pre-board में कच खास number नहीं थे, 79% number थे, I remember, क्योंकि एक बच्चा अगर 75 प्लस ला रहा है, तो उसके 90 90% मजे से आएंगे, अगर pre-board में, okay, pre-boards are very hard, then we had 30% of 11th, 11th में मेरे आयते बहुत कम जब कि सब के ही आते हैं, that is 69%, and finally, अगर मैं अपने best of 3 की बात करूँ, तो मेरे SST के class 10th में आयते 98, which is the highest I got, science में मेरे थे 96, and English में मेरे थे 95, alright, तो मेरे ये ये number थे, अब देखते हैं, अगर हम 30% वगरा निकालेंगे, तो कितना आता है, well, अगर मैं आप लोगो को simply लेके जाओ, what is 79% का 40%, alright, तो सबसे बहले हम देखेंगे, सीदी सीदी calculation, तो ये calculation मैंने उपर already कर रखी है, ये देखिए, 12th के 79% का 40% will be, will be 31.6%, 31.6%, then 11th के 30%, 30% of what, 69% का 30% किता है, वो है मेरा 20.7%, that is 20.7%, and finally, finally कि अगर मैं बात करूँ, what is मेरे 98, 96, 95, ये किता बन रहा है, 289 out of 300, that is 289 out of 300, ये है मेरे around 96.3%, इसका 30% किता बनेगा, इसका 30% is 28.9%, 28.9%, which is pretty good, but total करने पर क्या आता है, तो मेरे, अगर मैं आपके जमाने में होता, तो मेरे total marks कितने आते, that would be 31.6%, 20.7%, plus 28.9%, जिसका answer is, यहाँ पर अगर हम देखे, ये है, ये है, 31.6%, 20.7%, 31.6%, exactly, that is, मेरे total number आते, 81.2%, oh my god, look at this, look at this calculation, 81.2% from 90.0%, कितने परसंट का गिरावट हुई है हमारी, ये होई है, लगभग लगभग 9% की गिरावट हुई है, भारी भर कम, या मैं कहूँ, 8.8% की गिरावट हुई है, इतनी बड़ी गिरावट, अगर आपके मेरे से related number आए थे, तो आप समझ सकते हो, ये आपका नया आने वाल है, तो क्या आप इसमें satisfied हो, बिलकुल नहीं होना चाहिए, इसके अंदर आपको बिलकुल satisfied नहीं होने चाहिए, for the fact, मेरे तो 10th में फिर भी बहुत अच्छे number आए थे, I had 92%, तो या संबल कर रहो, पढ़ाई करते रहो, पहले ही अपनी marking decide कर लो, ज़रू ही 81.2 है, क्या पता जादा भी आ सकते हैं, but बेस समझ कर रहो, कि 85 से उपर तो 90.0%, तो अगर मेरे 90 से 80 उन गई हैं, तो किसी के 95 से 85 चले जाएंगे, look at this, look at the ratio, बहुत बड़ी ratio है, समझो इस बात को, कि CBSC ने इस बार बहुत बड़ा गंदा खेल खेल दिया, आप सभी के साथ, please, हलाकी मैं कहूंगा, panic मत करो, do not panic, panic नहीं करने का, अपने number measure करो, you have to study, what you have to do, is you have to study, fast, जल दे शुरू हो जाओ, मेरे भाई, अगर आपके number कमा रहे हैं, आप ये समझ लो, DU के अंदर अभी भी cutoff होची जाएगी, बच्चों के बहुत अच्छे number भी आए है, हद से हद, DU की अगर 99 परसंट जाते तो कितने किर जाएंगे, 95, 96% किर जाएं आपके शमा, थांके शमा, जाए हिंद जाए भारत